हेलो बच्चों, आज हम लोग J.C.E.R.T कक्षा अष्टम के प्रायोगिक ज्यामिति से प्रश्नावली 13.1 13.1 के प्रश्नों का हल देखेंगे। इसमें आपको ज्यामिति बॉक्स की ज़रूरत होगी, इसलिए आप अपना ज्यामिति बॉक्स साथ में रखें और इसे करके देखते जाएं कि किस प्रकार से किया जा रहा है। तो पहला प्रश्न आप देख सकते हैं कि दिया गया है कि दिए गए मापों से चतुर्भुजों की रचना कीजिए। एक नंबर में है चतुर्भुज पी क्यू आर एस, जिसमें पी क्यू बराबर छः सेंटीमीटर, क्यू आर चार सेंटीमीटर, आर एस पाँच सेंटीमीटर, पी एस पाँच सेंटीमीटर और क्यू एस का मान दिया गया है सात दशमलव आठ सेंटीमीटर। तो हम लोग को इसका रचना करना है, तो इस चलें इसका रचना करते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम लोग प्रश्न को लिख दिए। सबसे पहले जो है आप इसका एक जो है रफ चित्र बना लें ताकि इसे बनाने में हमें आसानी हो। तो इसको पहले हम लोग एक रफ चित्र बना लेते हैं। रफ चित्र में हम लोग देखेंगे कि इस प्रकार से एक चतुर्भुज हमें बनाने के लिए कहा गया है पी क्यू आर एस, ठीक है। और आपको याद रखना है कि आप कभी भी जो है पी क्यू आर एस को जो है आगे पीछे नहीं लिखेंगे, एकदम सीरियली लिखेंगे। जैसे पी यहाँ लिखे तो यहाँ क्यू लिखिए, यहाँ आर लिखिए, यहाँ एस लिखिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि यहाँ पी लिखे, यहाँ एस लिखे, यहाँ क्यू लिखे, यहाँ कुछ और लिखे, तो ऐसा नहीं, जैसा दिया गया वैसा ही हमको लिखना है। तो यहाँ पी क्यू का मान कितना दिया गया, छः सेंटीमीटर, तो यहाँ छः सेंटीमीटर लिख दिए, ठीक है। और फिर क्यू आर, क्यू आर का मान कितना दिया गया, चार सेंटीमीटर, इसको लिख नोट कर लिए। आर एस, आर एस का मान कितना दिया गया है, पाँच सेंटीमीटर, इसको नोट कर लिए। फिर पी एस, पी एस का मान कितना दिया गया है, पाँच सेंटीमीटर, इसको भी नोट कर लिए। अब जो है क्यू एस, क्यू एस का मान कितना दिया गया है, सात दशमलव आठ सेंटीमीटर, मैंने ये वाला मान जो है सात दशमलव आठ दिया गया है, ठीक है, सात दशमलव आठ सेंटीमीटर। ये वाला विकर्ण का मान नहीं दिया गया है। तो चले हम लोग इसको ज्ञात करते हैं। सबसे पहले आपको इसके लिए ज़रूरत पड़ेगी एक कंपास की, पेंसिल की है और एक स्केल की। तो उसके सहायता से सबसे पहले हम लोग जिस त्रिभुज में तीनों भुजाएं हमें दिया गया है तो उसे हम लोग ज्ञात कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग को दो ही त्रिभुज में सभी भुजाएं हमें ज्ञात है, तो हम लोग किसी भी एक त्रिभुज से प्रारंभ कर सकते हैं। और सबसे अच्छा रहेगा कि हम लोग बड़ी भुजा को सबसे पहले ले लेते हैं, ठीक है। तो चलें, तो बच्चों सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि इस प्रकार से एक सरल रेखा खींच लेंगे, ठीक है, एक सरल रेखा खींच लिए। अब इसमें जो है हम क्या करते हैं, कंपास की सहायता से सात दशमलव आठ को पहले माप लेते हैं अपने स्केल पर, ठीक है। स्केल पर जो है सात दशमलव आठ माप लेते हैं। तो ये जो है सात दशमलव आठ मापा गया है, सात दशमलव आठ है पूरा, तो इसको माप लिए। और यहाँ से चूँकि इस बिंदु से ही शुरू करते हैं सात दशमलव आठ है ना, तो यहाँ से हम लोग पहले एक बार इधर क्रॉस कर दिए और फिर यहाँ से लेकर यहाँ एक बार ले लिए। तो ये वाला जो भुजा हमें प्राप्त हुआ ये हो गया सात दशमलव आठ सेंटीमीटर, ठीक है। याद रखना ये विकर्ण हमारा बन रहा है, ठीक है। और अब इसका नाम भी हम लोग दे देते हैं, क्या क्या नाम देंगे। इसका नाम हो गया Q और इसका नाम हो गया S, ठीक है। अब जो है Q से आप देख सकते हैं कि यहाँ जो हम लोग बनाए थे Q से P की ओर जो खींचा जाएगा वो छः सेंटीमीटर होगा। तो हम लोग पहले छः सेंटीमीटर का माप कर लेते हैं और उसके बाद उसे खींचते हैं, ठीक है। तो हम लोग इसको मापते हैं। तो बच्चों यहाँ से हम लोग देख रहे हैं कि ये छः सेंटीमीटर का माप पूरा पूरी है। तो इसे हम क्या करते हैं, यहाँ पर रखते हैं Q के स्थान पर और इस प्रकार से आप इसको गोल से घेर दीजिए। बाद में यदि जितना ज़्यादा होगा उसको आप मिटा सकते हैं, पहले ज़्यादा करके इस प्रकार से खींच दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग खींचने के बाद अब हम लोग को क्या करना है, एस, एस जो है, एस से हम लोग देख रहे हैं कि एस से पी की ओर, एस से पी की ओर कितना दूरी है, पाँच सेंटीमीटर। तो इसे भी हमें अब हम लोग खींच लेते हैं एस से पी की ओर। तो पाँच सेंटीमीटर का पहले माप कर लेते हैं। तो बच्चों यहाँ पर माप करते हैं, ये देखिए पाँच सेंटीमीटर पूरा माप है और यहाँ पाँच पर है और यहाँ जो है शून्य पर है। तो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, इस पर बैठा के इसको इस प्रकार से काट देते हैं, ठीक है। अब क्या करना है आपको जो है इसे माप जो किया गया है यहाँ पर बिंदु देकर और ठीक बीच में इस इन दोनों जो बिंदु है इन्हें आपको मिलाना है, ठीक है। इस प्रकार से आप मिला दें, ठीक है। और फिर इस बिंदु को यहाँ से आपको मिला देना है। तो इसको हम लोग इस प्रकार से मिला दिए, ठीक है। तो इसका नाम क्या हो गया, पी। आप चाहें तो अब ये जो ज़्यादा आपको खींचा गया है इसको आप मिटा सकते हैं, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर इसका मान आप लिख दें कि आपको पी क्यू कितना दिया गया था, छः सेंटीमीटर, तो हमने छः सेंटीमीटर ही मापा। और पी एस कितना दिया गया है, पाँच सेंटीमीटर, ये पाँच सेंटीमीटर है। अब जो है हम जो है इस आर के लिए देखते हैं कि क्यू से आर के लिए जो है चार सेंटीमीटर है और एस से पाँच सेंटीमीटर है। तो हमारे पास अभी पाँच सेंटीमीटर का माप है, इसलिए हम लोग एस से पाँच सेंटीमीटर को जो है इस जो है इसमें कंपास में हमने पाँच सेंटीमीटर मापा था, तो वो पाँच सेंटीमीटर माप मेरा है, तो इसको हम लोग इस प्रकार से काट लिए, ठीक है। और अब जो है हम लोग क्यू से चार सेंटीमीटर माप करेंगे और उसे हम लोग फिर से काटेंगे। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग बैठा लेते हैं और चार सेंटीमीटर पूरा इस प्रकार से ये चार सेंटीमीटर इस प्रकार से आप माप लीजिएगा। इस प्रकार से हमने माप लिया और इस प्रकार से चार सेंटीमीटर हो गया। तो यहाँ से हम लोग बैठाएंगे और यहाँ से इस प्रकार से काट लेंगे, ठीक है। अब जो है इस बिंदु पर, जहाँ पर ये बीच वाला बिंदु है, यहाँ पर हम लोग स्केल को रखेंगे और इन बिंदुओं को इस प्रकार से हमें मिला देना है, ठीक है। तो इस प्रकार से मिल गया। तो अब हम लोगों को इसका नाम भी लिख देना है। ये नाम हम क्या रखे हैं, दिया गया है आर। तो यहाँ से क्यू आर का माप कितना हमें दिया गया है, चार सेंटीमीटर, यही हम लोग माप के इसको काटे हैं। और आर एस, आर एस कितना है, पाँच सेंटीमीटर, इसको पाँच सेंटीमीटर माप करके हम लोग काटे हैं। तो इस प्रकार से हम लोग चतुर्भुज पी क्यू आर एस का जो है गठन कर लिए हैं, हम लोग बना लिए हैं। और इसमें जो है सभी माप जो दिया गया है उसके अनुसार है। तो इसमें यदि जो ज़्यादा खींचा गया है उसको आप बाद में जो है इस प्रकार से अपना मिटा सकते हैं, ठीक है। इरेजर से आप मिटा सकते हैं। तो इस प्रकार से हम लोग इसका समाधान कर लिए। अब हम लोग इस, इसके अगले दो नंबर के प्रश्न को देखेंगे और उसका समाधान करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि चतुर्भुज ए बी सी डी, जिसमें ए बी बराबर पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर, बी सी पाँच सेंटीमीटर, सी डी छः सेंटीमीटर, ए डी बराबर चार सेंटीमीटर तथा ए सी का मान सात सेंटीमीटर दिया गया है। और इस चतुर्भुज का चतुर्भुज को हमें जो है बनाना है, ठीक है। तो हम लोग इसको बनाते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम लोग प्रश्न को एक बार फिर से लिख लिए हैं कॉपी में। और हम लोग को क्या करना है, सबसे पहले एक रफ आकृति बनाना है। तो हम लोग इसका रफ आकृति बना, इस प्रकार से हम लोग एक रफ आकृति बनाए, ए बी सी डी, यहाँ ए लिखे, बी सी डी। आप यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं, यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन जैसे भी कीजिए, जहाँ से जहाँ ए लिखिए वैसे इस प्रकार से जो है, हैं आप ए बी सी डी को पूरा कीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इसके माप को लिखेंगे। ए बी बराबर पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर दिया गया है और बी सी का मान पाँच सेंटीमीटर है और सी डी का मान छः सेंटीमीटर है और फिर ए डी, ए डी का मान चार सेंटीमीटर है और ए सी का मान जो है, ए सी का मान सात सेंटीमीटर है, ठीक है। तो ठीक उसी प्रकार से जैसा हमने पहले वाला बनाया था, इसे भी उसी प्रकार से ही बनाना है। तो हम लोग शुरू करते हैं इसको बनाना। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करते हैं कि एक सीधा सीधी दाग इस प्रकार से सीधा सरल रेखा खींच लेते हैं, ठीक है। और इसमें हमें जो है सबसे लंबा जो है सात सेंटीमीटर उस रेखा को इसमें काट लेना है। तो बच्चों पहले माप लेते हैं। इस प्रकार से ये जो है यहाँ पर बैठाकर इस प्रकार से देखें कि ये पूरा पूरी सात है, ठीक है। तो फिर उसी की तरह यहाँ भी हम लोग क्या करते हैं, दोनों तरफ काट कर, ताकि एकदम कहीं गलती रहने का संभावना ना रहे, इस प्रकार से काट लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा जो हमने माप किया, ये क्या प्राप्त हुआ हमें, ये प्राप्त हुआ जो है ए सी, ए और सी प्राप्त हो गया। इसका माप कितना है, सात सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब जो है इसके रिस्पेक्ट ए से जो ए से ये जो यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि ए से कौन कौन सा चीज़ क्या क्या दिया गया, ए से हम डी तक ले सकते हैं या ए से बी तक ले सकते हैं। तो हम लोग कोई एक लेते हैं, हम्म, मान लेते हैं कि ए से डी तक को ही सबसे पहले ले रहे हैं। तो ए से डी ऊपर की ओर डी को रखेंगे और बी को नीचे की ओर। तो डी का ए से डी तक चार सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर का माप पहले कर लेते हैं। तो बच्चों सबसे पहले इसमें बैठाकर और ये चार सेंटीमीटर का माप है, इसको कर लिए और फिर यहाँ से बैठाकर ए में बैठाकर इस प्रकार से जो है काट लिए, ठीक है। और अब जो है यहाँ से हम देख रहे हैं कि सी से इधर तो डी हो जाएगा, तो सी से ये जो है छः सेंटीमीटर है। यहाँ देखें सी से, सी से ये छः सेंटीमीटर है, तो हम लोग छः, छः सेंटीमीटर का माप करके उसको काटते हैं, ठीक है। तो बच्चों हम लोग माप लेते हैं, पहले यहाँ से माप सकते हैं या यहाँ से भी माप सकते हैं। तो यहाँ से मापेंगे तो सात सेंटीमीटर होगा, यहाँ से मापेंगे तो छः सेंटीमीटर होगा। तो हमने छः सेंटीमीटर माप लिया और यहाँ सी पर बैठाकर आप देख सकते हैं सी पर बैठाए हैं और इस प्रकार से इसको काट लिए हैं, ठीक है। अब ये जो बिंदु है जिस पर ये कटा है वहाँ पर एक छोटा सा बिंदु दे देते हैं ताकि हमें दाग देने में जो है वो स्केल से कोई परेशानी ना हो, स्केल से माप करने में परेशानी ना हो। तो इस प्रकार से हम खींच दिए इधर भी और फिर इधर भी हमने खींच दिया, ठीक है। तो इसका नाम क्या क्या था, डी, तो इसको हमने डी रख दिया और ए डी का माप है चार सेंटीमीटर और फिर सी डी का माप था छः सेंटीमीटर, इसे हम लिख दिया। और अब जो है इस चित्र में इसके नीचे की ओर के माप हमें बाकी है, इसे हम माप लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ देखते हैं कि कितना कितना माप है। तो यहाँ ए बी इस ये माप है पाँच दशमलव पाँच और बी सी ये है पाँच। तो सबसे पहले हम लोग पाँच दशमलव पाँच को मापते हैं और उसको काटते हैं, ठीक है। तो आगे बच्चों इस प्रकार से स्केल पर रखकर आपको पाँच दशमलव पाँच का माप कर लेना है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर पाँच दशमलव पाँच हमने कर लिया, इस प्रकार से कर लिया गया है।
ठीक है, तो इस प्रकार से करने के बाद अब आप यहाँ पर स्केल को बैठाइए, ये कंपास को बैठाइए और इस प्रकार से पेंसिल से आप इसको काट दीजिए। ठीक है, और फिर आप देख रहे हैं कि यहाँ से सी से, यहाँ जो सी दिया गया है सी, इस सी से बी की ओर पाँच सेंटीमीटर, तो आपको आप पाँच सेंटीमीटर का माप करना है और इसे इस पर इस पर काट लेना है। तो हम लोग पाँच सेंटीमीटर का माप कर लेते हैं। तो बच्चों यहाँ पर इसको बैठा देते हैं और फिर इसको पाँच सेंटीमीटर माप कर लेते हैं। ठीक है, तो ये देखिए पाँच सेंटीमीटर पूरा है। फिर यहाँ से इसको बैठा के आपको इस प्रकार से जो है इसको काट देना है। अब यहाँ पर एक बिंदु आप डाल दीजिए ताकि आपको आसानी से स्केल की सहायता से माप कर सके। ठीक है, यहाँ बैठा के इसके साथ में इस बिंदु में लगा के और ऐसे खींच देंगे और फिर इससे भी आपको यहाँ से खींच देना है। ठीक है, कभी-कभी परीक्षा में ऐसा होता है कि अब आपको इस, ये जो हमने बी लिखा, इस बी और डी का माप नहीं दिया रहा है गया और आपको इसका माप ज्ञात करना होगा। तो फिर आप कंपास बैठा के दोनों को कितना हो रहा है उसको माप के आप स्केल में इसको रख के और उसका माप आसानी से लिख सकते हो। ठीक है, तो आ, इतना ही हमें ज्ञात करना था। सभी मापों को हम लिख देते हैं। ए बी जो है, ए बी हमें पाँच दशमलव पाँच हमने मापा और बी सी जो है छः सेंटीमीटर माप किया। ठीक है, तो इस प्रकार से यह जो है हमारा चतुर्भुज ए बी सी डी बनकर तैयार हो गया है, जिसमें ए सी का माप सात सेंटीमीटर है, ए डी चार सेंटीमीटर, डी सी या सी डी छः सेंटीमीटर, बी सी छः सेंटीमीटर और ए बी पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। तो बच्चों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करके रखना, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करके रखना ताकि आगे आने वाले मेरे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। बच्चों, आपको प्लेलिस्ट में जो J C R T class अष्टम के मैथमेटिक्स है वो सारे आपको अभी तक जितने भी हमने पाठ के प्रश्नों का हल किया है वो आपको मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन्हें देख सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में तेरह दशमलव दो के प्रश्नों का हल लेकर।